आपको पता देए जहां एक तरफ सिरकारें खिलाडियों को प्रसाइद कर रही है खेल के लिए किर्किट के लिए वहीं दूसरी तरफ जो किर्किट एशो은सेशन है, वो कहिना कि खिलाडियों को उच्पिडन करते नज़ आ रही है, ऐसा रोप रुड़की की 22 अकेडिमों नहीं लगाया है, जिला किर्किट एशोशन चिर्डवार एशोशन है, अंदर 22 किर्केट caps टवी रेस्टर्ड हैं, जिसमें से 14 अकेडमी फिलाल आज यहां पर मौझज है, और भी 2-3 अकेडमी हमारे साथ मौज़ोद हैं, लेकिन आज शुक्करवार जुम्हा होने की वजह से यहां पर मौझज नहीं हो पाई, लेकिन हमारे साथ हैं वो लोग वो 14 academies परिषान हैं इस selection से जो selection हमारे किरकेट 169 भच्दवार की तफतिक किये जा रहे हैं senior league में इसमें मनमानी ढंक से मनमानी तरीके से selection किये जाते हैं बताया कुछ और जाता है करा कुछ और जाता है जो चैन करता है इनके कषित बनाये गेते हमें यह बताया गयाता है यह आज भी ऑफजर्वर बनाये जाते हैं ओफजर्वर शिर्फ होता है ग्राउंड की देख रेक मैच को करवाने वाला ना की वो سलेक्टर सब्सक्राइब करेंगे ना किसी बच्खिराडी को कोई जवाब देते हैं ना कोई स्पस्टी करन देते हैं अभी उन्होंने एक गड़के पर बैन लगाया जब्सक्राइब कागज मेरे पास मौजूद है सारे कागज उसके बिल्कुछ सही है उसके सिर्फ बशर्टिविट एक साल पुराना था, उसको एक साल के लिए रोका जा सकता है नियम के अनुषार उसका बशर्टिविट दो साल होना चीह था, उन्होंने इस ब्याब पे दो साल का बैन लगा दिया जबकि पिछले साल उन्हों ने प्रकाश अकेडमी के एक परभू आदित्य परभू नाम के लड़के को खला जिसका बर्स सर्टिविट आस्तक बना हुआ है ही ही नहीं प्रकाश अकेडमी यही किर्केट आस्योशेशन भरिद्वार है उसके एक मेंबर है अनिल खुराना जी उनकी अपनी अकेडमी है जबकि आस्योशेशन में मेंबर रहते हुए अपनी अकेडमी चलाई नहीं सकते हैं ऐसे ही हमारे इंदर मोहन बर्सवाल जी जो सचिफ साव है उनकी अकेडमी चल लगा है जो रुड़की के लड़के हैं वो भी वहीं जाके खिलते हैं सिर्फ इसलिए कि हमारा चैन हो जाते हैं लेकिन सुना ही नहीं जा रहा है इस चीज को हमारे जो किरकेट एशोशेशन आफ उत्राखंड के सचिफ साव हैं महीं बर्माजी वह भी हमें सपोर्ड करते हैं लेकिन उनकी भी यह नहीं सुनते हैं वह हमारे साथ नहीं जो पिल ऑंकर दे उनके हितों के वारे में बातकरें लेकिन इंदर मोन बचलूटन गलंए कि नियुक अब seulement Hills time साब से पूछा जाना पत्राचार लगातार तीन साल से लगातार करा जा रहा है लेकिन लेकिन क्योंकि किर्केट एशुची दें प्राइवेट संसा है इसमें शाचन का कोई हस्ता चेप नहीं होता ने ढंक से जो अपने चहेते हैं उनको जुरू बेजा जाता है उनके कागट हाँ जी बिलकुल होता है मैं होटल में बैठके क्योंकि 11 तारिक को फाइनल हो गया था क्रीक हिरो से यह आप चैन कर रहे हैं वह तो वहां पर बिलकुल फ्रंट पर है जब हमने टीम करें बना ली तो उन्होंने जो टीम डिक्लेर करी है वह परसों राज को करी है वह भी प् हम लगातार उठारे हमने प्रैस कांफेंस रुड़की के अंदर नेरीव स्टेडेम में करीब ही थी वो भी हमने आवाज उठाई थी बिए कि देखिए अभी हमने इसके मेल यहां से कई मेल करें पिजले साल भी हमने लगातार मेल करें थे लेकिन जो इस साल हुआ है वह तो मेरे अपनी academy का कोई बच्चा नहीं है लेकिन डिस्टिक हरिद्वार के जो बच्चों के साथ गलत किया गया है उस बच्चों के साथ में स्याय हो अब जो बच्चा 25 खेला है लास्ट एर स्टेट की टीम में खेला है इस बार उसको दरगिनार करके साइड में बठा दिया गया क्रीक हिरोज कोई माप दंड नहीं होता सेलेक्शन का हमने ये भी कहा था आप सेलेक्टर बुलाईए बाहर से बुलाईए अन्नोन परसन बुलाईए उसका जो भी खर्चा होगा रहने का खाने का सारी academy वाले मिलके कर लेंगे लेकिन ये तैयारी नहीं होते क्योंकि माप फ चक्तर और पांच विकिट है और जो जिस लड़के का दूसरे का सेलेक्शन हुआ है उसके सिरफ तीन विकिट है और सेवंटी रन है तो आप इससे ही अंदाजा लगा सकते हैं कि डबल पोफेंस देने वाले बच्चे का सेलेक्शन नहीं है और जो अच्छा खेल रहा है अगली बार करते करते आज तीन साल हो चुके हैं अब लगता है कि इसको मुद्दे को जोरो शोरो से उठाये जाएगा तभी जाके बच्चों का आगे नंबर आपाएगा नहीं तो यह सब के लिए है आपके किसी का बच्चा भी ऐसा हो सकता है जो आगे निकलना चारा हो ख कि हर बार सोसते हैं कि एक दो बच्चों को भार खिलाया जाए जिससे कि इस एकेडमी का भी नाम हो उस बच्चे का भी नाम हो शहर का भी नाम हो पर उनको मुझे नहीं दिया जा जायेगा और उनके साथ उत्रिण किया जाएगा तो यह गलत है तो मैं सबसे पहले यह कोंगा जो बच्चे डिजर्व करते हैं हम उन्हें पूरे साल किर्केट खेलते हुए देखते हैं पहले मोका उनको देखते हैं हुआ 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 है